हलो क्लास 9 वेलकम टो एडियो फ्लाइविद दैंसी गुप्ता इस लेक्षर में पढ़ रहे हैं चाप नुम्बर 3 और सब्सक्राइब इस लेक्षर बॉलिटिक्स हमने शुरू किया था प्रिवेस लेक्षर में इलेक्षिन क्यामपेइंग का सलसला और उससे रिलेटेड हम ब प्रचार केहते हो इन दी में प्रचार किस तरीके से क्या एक कंड़क्त होता है और आपको बता चलेंगे जो की अलीक्षिन के तरस जाते हैं बहुत चाली चीज़ए जो आप इसकर्स होंगे उसमें से आपको बहुत चाली चीज़ए पता रहेंगी एक चीज़ ऐसी है जो आपको लगेगा this is interesting to know जैसे की let's begin with election campaign election campaign क्या होता है it is a period of two weeks तो हफ़ते का कोई कुछ समय होता है इस दो हफ़ते के समय वे अनाउस्मेंट से लेके, फाइनल यानी के टिकेट देने से लेके, डे ओफ पोलिंग तक, यहां पर लिखने पर लिखा जाता है, पर एक्चुली जब डेट होती है, उससे 14 गंटा पहले तक, बंद हो जाता है 14 गंटा पहले, तो वो 14 गंटा पहले तक का जो यह होगा, टेंट हाउस लगा होगा, दंबू लगा होगा, बहुत सारे लोगों को बिलाया होगा, और फिर उनको बिला के बताएंगे कि हम यह करेंगे, आपके लिए वो करेंगे, ठीक है, इस तरीके से गैधरिंग्स होती है, फिर डेमांस्रेशन सड़क पे अपने कई बार प्रचार करते हुए और डेलीज निकालते हुए तो बहुत ही फेमस है, त्क है, डेलीर्ई निकालते हैं, उसमें होडिंग्स लेके चलते हैं, आपने की तो टॉप लीडर्र होता है किसी भी पार्टी के वो टॉप लीडर्स खुद को रिप्रेसंट करते हैं यह सब करते हैं ताकि लोगों का सपोर्ट मिले होगी कई बार आपने देखा होगा गली-गली जाते हैं तिक सर्वे करते हैं ऐसे एरियास में पहुचेंगे जहां बहुत दिक्कत हो वहाँ लोगों से गएंगे आप दिकत्व करेंगे तो इस तरीके से पुबलाइस करते हैं कि लोग उनके सपोर्ट में आ जाएं इस दोरान आप उठा के लिए सब मिलेंगी स्टोरीज्स पर्ट के बारे में किसी उसकी अजेंडा के बारे में उसकी स्लोगन के बारे में और उसके हलावा टीबी पर दिख लिजेए डीबेट्स and डीबेट्स देन डिफरेंट पार्टी इस दिफरेंट स्लोगन सबसे जरूरी चीज होती है वह होता है अपने एक स्लोगन बनाना अपने पहचान बनाना जो आपकी आइडिलोजी को रिप्रेजंट करें यह बहुत जरूरी है स्लोगन लोग पुछते हैं कि क्यों बनाया जाते हैं वह पूरी सोच को रिप्रेजंट कर दे कोई एक लाइन स्लोगन बनाया जैसे कि कुछ इग्जांपल यहां उता रहे हुए मैंने फर्मियन से आती गरीभी हटाओ इट वस गिवन बाइ मेटा यह लोग सभगे लेक्शन थे अब देको सज़ेस्ट कर रहा है नाम खुदी अपने आपको एक्स्प्लेनेटर ही है जरी भी हटाओ यह थोड़ा सा डिफरेंट है और इसके असवक्त मुद्दभी रख था यह जंता पार्टी के तरस से दिया गया था इनका कहना था under safe democracy उससे पहले 1977 से पहले देश में emergency आई थी जसकी वज़ा से पूरी जो हमारी security विवस्ता थी देश की वो disturbed होगे थी तो इनका कहना था कि हम democracy बचाएंगे यह जो emergency के दुरान जितना भी backlog आया है वो हटाएंगे और साथ ही हम क्या करेंगे हमारी जो defense services को strong करेंगे तो यह उनका नारत है उसकी बद्लांक तुदर चिलर यह West Bengal में दिया गया है Assembly State Elections में 1977 और यह बहुत ही famous है यह सब आप लोग जानते होंगे सब का साथ सब का विकास अट्रूस गिवन पर BJP वेर वेरी रेसेंटली और अब जुड़ गया है इसमें सब का विश्वास भी last year से तो यह भी आप लोग जानते है ठीक अब यह सब जो हो रहा है यह सब जो अबर में यह है कि do's and don'ts क्यों रखता है इसी ताकि हमने चार्टर 1 से प्रड़ा है free and fair election यह democracy का बहुत बड़ा feature है तो free and fair election रहे इसके लिए do's and don'ts रखना यानि कि किस तरीके से यह सब कुछ धरना है यह पहले से इन party को बता देना बहुत जरूरी है तो यह do's and don'ts आपके लिए नई चीज है यह हम पढ़ेंगे हमारी next slide okay so what were the do's and don'ts that was set by election commission of India हमारे parties की वबर during the election campaign and that is number one no one no one no party इसमें no याद रहना ठीके no चो है वह constant है सारे के सारे points के लिए so no party can bribe and threaten voters रिश्वत नहीं दे सकते डड़ा धंका नहीं सकते पर votes next appeal in the name of caste or religion कोई भी voting votes जो मांगे जाएंगे वो किसी caste ये religion के नाम पर नहीं मांगने चाहेंगे use government or sources for election camping कई बार क्या करते है कि जो running ruling government होती है वो भी तो हिस्सा होती है election camping का वो अपने जो सरकारी चीजे होती है उनका बहुत इस्तिमाल करती है तो इस तरीके की किसी चीज का इस्तिमाल नहीं होगा election camping में then spend more than 25 lakhs rupees if log sub election and more than 10 lakh rupees if a family election अगर state election है तो 10 lakhs सजादा का खचा और अगर log sub election है तो 25 lakhs सजादा का खचा प्रचार में नहीं किया जाए ठीक है तो कुछ बच्चों को कई आरता है कि इस पॉइंगा क्या मतलब है अपील in the name of caste or religion देखो बच्वईर में और जादा क्लेरा कर देती है उसको ये पॉइंट कह रहा है कि आप अगर इसे से वोट मांगने जाते है आपको जात्त पाथ के पशबस पश पर अपने भारत को डिवाइडने नहीं करना आपको ये बताना है कि हम पॉरे public के लिए उसको एक Unite बना के उसके भले के लिए काम करेंगे यह नहीं दिखाना है कि हम सरफ एंदूस के लिए गाम करेंगे, हम सरफ मुस्लिम के लिए, हम सरफ सिख के लिए गाम करेंगे यह सब नहीं हो करना है, ठीक है, तो यह Election Commission ध्यान रखती है, अगर लिट में से कोई भी एक रूल वालेट हुआ तो Election Commission के पास पूरा दिकार है, तो स्कान रेट का टिकेट कैंसल करने का, ठीक है, उसके अलावा भी कुछ Code of Conduct Election Commission बनाती है, जो सारी पार्टी को फॉलो करने करते हैं Now, what are those Code of Conduct? पहला Code of Conduct कह रहा है कि एनी पार्टी कांट यूज अनी प्लेस ऑफ वर्शिफ को एलेक्शन कर पुएटा है, आप अपने किसी भी प्रचार के लिए किसी मंदिर मजद गुरुद्वारे चर्च का इस्तिमाल नहीं करेंगे दूसरा, कांटी उस गवर्मेंट वेकल एरप्राफ्ट ऑफिशन पॉर एलेक्शन यही बात अभी यहां बताईती कि अगर भी रनिंग पार्टी भी उसका एक हिस्सा है तो रनिंग पार्टी किसी भी सरकारी एंप्लॉई का या चीजों का या उसके एरप्राफ्स का इस्त यहां पर यहां पर यह बहतर हो जाएगा एक बार एक बार एक बार एकशन के डेट अनाउंस हो जाती है कि आज से प्रचार शुरू हो रहा है ठीक है उसके बाद से जो रूलिंग गवर्मेंट है इस सत्र की वह कोई भी ना तो बड़ा डिसिजन लेगी ना कोई प्रोजेक की होती है आज से पहले वो सब तो करेगी लेकिन अब कुछ नया शुरू नहीं करेगी किसी भी भगाई के लिए अब रोगतेगी ठीक है तो यह सारे की सारी पार्टी को डियूरिं दे एलेक्शन कैम्पेंग यह इन में से अगर कुछ भी वालेट हुआ तो EC यानिक एलेक् अगर उसने देखा कि पैर और फ्री एलेक्शन नहीं हो रहे ठीक है तो आज को यह चॉपिक यहीं पर मैं रेस्ट करूंगी क्योंकि यह जो पॉइंट्स है बचो यह आपको याद रपने पड़ते हैं यह आते हैं examinations में तो जाड़ा नहीं बढ़ाओगी इतने ही points को आने वाले है polling and result ठीक है कि polling कैसे होगी जिस दिन election होगा result declaration कैसे होगा तो वो lecture भी जरूर अटेंड करेंगे miss नहीं करेंगे सारे lectures बहुत ध्यान से सुनेंगे इस chapter की क्योंकि सब practical आपके scenarios से related है okay so have a good day